हेलो एवरीवन कैसे हैं आप सभी लोग होप अच्छे होंगे अपने लाइफ में अच्छा कर रहे होंगे वेलकम टू जैशी ठारेट अभी हम आज देखेंगा कि इंजल्स आपसे क्या कहना चाहती हैं आपके रिलेशनशिप के बारे में यह नो कॉंटेक्ट कॉंटेक्ट के लेंगे और देखते हैं कि इंजल्स आपसे क्या कहना चाहते हैं अपने relationship को याद करें अपने परसन को याद करें सची भावना रखें ताकी सही गाइडेंस आपको मिले इस गाइट करें इंजल्स पहला message यहाँ है कि सब कुछ आपकी हाथ में है आप जैसा चाहेंगे वैसा आप पर relationship होगा लेकिन आपके यह सब आपके ऊपर है आपके ऊपर निर्भर करता है आपके ऊपर depend करता है कि आप इस रिष्टे को कैसे चलाना चाहते हैं अच्छा चलाना चाहते हैं बुरा चलाना चाहते हैं बगालना चाहते हैं खराब करना चाहते हैं arguments चाहते हैं औरने शुआ करना चाहते हैं तोटली आप पर डिशॉष्ट करें कि पहले मुझे चाहिए क्या उसके बाद कुछ चीजे आगे बढ़ेंगी next listen to your intuition to आप अपने intuition की जरूर सुनें, आपसे देखें आपके अंदर की जो आत्मा है, अंदर की जो आवाज है, मन की आवाज है, वापको क्या guidance देरी, क्या कहना चाहती है आपसे, इस रिष्टे के बारे में, इस relationship के बारे में कि क्या अच्छा करना है, या रहना है, नहीं रहना है, सुधारना है, क्या कमिया है, उन्हें ठीक करना है, हाँ, ये मेरे अंदर कमी, शायद मुझे ये सही कर लेना चाहिए, तो शायद ये सही हो जाए, कुछ ऐसे मुझे मेसेज़ें अंदर से हम लोगों को मिलते हैं, अंदर से मन की आवाज आती है, कि या ये कर लिया होता, त ये सही हो जाए, या मुझे समय दिने लगों, उसे तो शायद उसब कुछ सही हो जाए, या मैं उसे थोड़ा प्याज अताने लगों, तो शायद ठीक हो जाए, कुछ भी हो सकता है, रिजन, तो ऐसे कुछ आवाजे आती हैं आपके अंदर से, तो आपको उन्हें सुने की जरुरत था उतको follow करने की जरुरत, let go करें पुरानी चीज़ों को पुरानी चीज़ों को पकड़ कर बिलकुल भी नहीं रहना है आपको अपने situations में अपने relationship में चाहे वो contact हो, चाहे वो no contact हो कुछ भी हो आपको सिर्फ और सिर्फ अपनी चीज़ों को पकड कर नहीं रखना है तोटली डिपेंड करता है आपके उपर क्या आपको पकड कर रखना है या नहीं रखना है अपने चीजों को आगे बढ़ने देना है या नहीं बढ़ने देना ये तोटली आप पर डिपेंड करता है और अगर आप लेट गो नहीं करेंगे पुरानी पकड़ के बैटे रहेंगे तो, आप क्या होगा, वही arguments वही लडाई, वही चीजें, बहस, वही रोनादों होना, वही रातों के निन्दे खराब होना, परेशान होना, डिप्रेशन में जाना, इस सारी चीजें, आपके साथ में रहेंगी, जैसा की हमेशा से होता आया है ओके, the situation will improve आपकी जो भी current situation चल रही है आपका relationship में वो improve जरूर होगी लेकिन, लेकिन, लेकिन उसके पहले आपको इन तीन मार्गों से गुजरना होगा तीन मार्ग कौन से, it's up to you यानि totally, आप पर depend है कि आपको चाहते क्या है पहले आपको decide करें कि आपका आप चाहते क्या है इस रिष्टे में second आप उपने मन की सुनें कि आपका मन आपसे क्या कहना चाह रहा है ये आपपर depend करता है कि आपका मन जो कह रहा है या उसकी नहीं सुन पा रहे हैं और पुराने चीजों को छोड़ें अगर पुराने चीजों को नहीं छोड़ेंगे पकड़के चलेंगे तो फिर कहां से इस situation इंप्रूफ होगी कि आप खुद ही समस सकते हैं बटर वे में इस बात को अच्छे से समस सकते हैं देखते हैं कि Taro के परफ से आपके लिए किया guidance है, क्या कहना चाहते हैं, angels, प्लीज जाइड कीजिएगा, मेरे वीवर्स के relationship के लिए, क्या messages है, क्या guidance है, प्लीज गाइड करें, Thank You, Thank You, Thank You, Thank You Hence, All Right. कि खुद को कितना अकेला रखेंगे पहला तो यह मैसेज जी आपके लिए खो तो कितना अकेला रखेंगे इस स्टी विलिटी कब लाएंगे आप अपने रिलेशंशीप में ध्यर बना के रखें गोमे हैं डेन लेकंट और वह mijn हम में पतक यह एक्षन यह अपने आप को अकेले में कितने सवाल करेंगे अपने आपको अकेले में कब तक रखेंगे अपने आप से कब तक पोछते रहेंगे अब समय है आगे बढ़ने का इंतिजार की घड़ी अब खतम कीजिए वेटिंग मोमेंट आप खतम कीजिए और कहीं न कहीं अगर आप खुद को अकेला प के पास वापस आ रहे हैं में भी आपके परसन भी आपके पास वापस आ तो आपको सबसे पहले आप जो है बहुत हो गया रोना धोना बहुत हो गया खुद को डिप्रेशन में कर लेना खुद को अकेला कर लेना अब बारी है आपको आगे बढ़ने की अपने सिच्वेशन को इंप्रूब करने की दसन देखिए फिर से मैंने का ना कि अब बारी आगे बढ़ने की और एक्षन का कार्ड पहले ही आ गया डेफिनेटली यहां पर आपको एक्षन लेने की जरूरत है इसलिए इंजल्स ने भी कहा कि दो उपिक्राइब करने के लिए और आपको बहुत जल्दी आपकि अदियो अगे और बातों इंजल्स ने एक्षन लेकर आओ नए motivations लेकर आओ, नए skills लेकर आओ, अपने relationship को better करने के लिए और आपको success बहुत जल्दी हांसिल होगी, ये भी possibilities है लेकिन आप action लो तो सही, आप कब तक अपने आपको three of one की उर्जा में रखेंगे और sun की उर्जा में क्यों नहीं लेकर आ रहे हैं आपसे angels भी यही कह रहे हैं कि आप क्यूं अटके हुए हैं, क्यूं फसे हुए हैं तब आपके उपर depend है कि आपको करना क्या है तो ये message है यहाँ पर आपके लिए, आपको relationship के लिए ये contact, no contact सभी के लिए है जो भी आप अपकी situations में लगता है कि हाँ ये चीज़े मुझे लेनी चाहिए अपने रिष्टे के लिए तो बिल्कुल ने death आए हुए है, sun के बाद तो कुछ major changes यहाँ पर आपके relationship में अगर हो रहे हैं हुए हैं, तो definitely उसके बाद एक नई शुरुआत होगी क्योंकि sun भी कह रहे हैं कि नई शुरुआत होगी, death भी कह रहे हैं लेकिन उससे पहले कुछ खतम होगा, क्या खतम होगा, negativity खतम करें इस रिष्टे की जितनी negativity, जितनी भी बेकार चीज़े हैं, उन सब को खतम कर देजिए इंजल्स कह रहे हैं, तब जाकर आप अपने relationship को आगे बढ़ाईए, उसमें एक नई शुरुआत कीजिए, एक नया उजाला लेकर आई, लेकिन पहले पुरानी चीज़ें को, पुराने मुद्दों को, बहस को, इर्जाम लगाना एक दूसरे पर, इन सारी चीज़ें को सब और the death, दोनों ही एक साथ आए हुए हैं, आपको ये समझाने, ये उजाने कि कुछ भी major चीज़ें अगर आपके साथ घट रही हैं, तो आप उसको देखें, समझें, परकें की वो क्यों घट रही हैं, कि किन वजाहों से घट रही हैं, उसके बाद definitely एक नई शुरुआत गुजरना ही होगा उस phase से आपको, तो आपको new beginning करने की जरूवत है, पुरानी चीज़ें को खत्म करने की जरूवत है, जरूर थोड़ी सी तकलीफ होगी, लेकिन आगे situation इंप्रूव होगी, ताकि आपकी life में देखें, बैलन्स आ सकें, जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि आप actions लें, और बहुत बैठे बैठे ना सोचें, आगे बढ़ें, पुरानी चीज़ें को खतम करके आगे बढ़ें, सूर की उर्जा के साथ में, death की उर्जा को खतम करके आगे बढ़ें, दसन की उर्जा में, और balance लेका रहा है, six of pentacles, आकि आपका relationship balanced हो सके, खुश हो सके, आप आपके चीज़ों को जो चाहिए, वो मिल सके, और आप एक अच्छी life अपने relationship में जी सके, अपने partner के साथ जी सके, उन्हें खुशियां दे सके, वो आपको खुशियां दे सके, जितने भी misunderstanding है, सब किनारे कर देजिए, मिलिए, मिलकर बात कीजिए, और बोलिए, देखो भा relationship को balance करने के लिए, तो ये कुछ है angels की तरफ से messages, I hope आपको कुछ guidance मिली होगी, अगर मिली हो तो please मुझे बताएगा, इस वीडियो को like कर लिजेगा, अगर आपको पसंद आया हो, और चैनल को subscribe कर लिजेगा, अपनों को साथ share कर लिजेगा, thank you so much, take care all of you, bye bye